केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार ने सरकारी खजाने को भरने के लिए कई एहम फैसले पहले भी लिये हैं लेकिन इस बार सरकार ने बजट 2021 में इस बात का एलान किया है कि आगामी वित्तिये वर्ष में पौने 2 लाख करोल रुपए वी निवेश से जुटाने का प्रयास किय बता दें कि पिछले साल मोदी सरकार ने कहा था कि हम वी निवेश से 2.1 लाख करोल रुपए जुटाएंगे लेकिन सरकार इस लच्च को प्राप्त करने से काफी पीछे रह गये थी ऐसे में इस बार सरकार ने पिछले साल की तुलना में 35,000 करोल रुपए कम वी निवेश स जमा करने का फैसला किया है बजट पेस करते वक्त वित्मंद्रे निर्मला सीता रमण ने कहा कि इस रकम को जुटाने के लिए सरकार के पास प्लैन तयार है मोदी सरकार ने इस दोरान साब किया कि वी निवेश से पैसा जुटाने के लिए कई सरकारी कमपनियों को के लिए सरकार मन बना चुकी है पता दें कि बीपी सीयल में देश के 17138 पेट्रोल पंप हैं भारस सरकार की इसमें कुल 52.98 प्रत्सत हिस्सेदारी है सरकार बीपी सीयल को खरीदने वाली कंपनी को मालिकाना हक के साथ करीब 114.91 करोड रुपए की शेयर पर अधिकार भी दूसरी कंपनी है Air India केंदर सरकार Air India को भी बेचना चाहती है सरकार ने बताया है कि इस कंपनी पर कुल 60,074 करोड रुपए का कर्ज है ऐसे में खरीदने वाले को इस कंपनी को खरीदने के बाद सरकार को केवल 23,286.5 करोड रुपए देने होंगे तीसरी कंपनी है Concore यानी Container Corporation of India Limited को भी केंदर सरकार प्राइवेट कंपनीयों के पास बेचने का मन बना चुकी है सरकार ने बजट में साफ किया कि इस कंपनी में वी निवेश के लिए फैसला लिया जा चुका है चौथी कंपनी है LIC का IPO वित्तमंत्री निर्मला सीतर अमन ने अपने भाशट के दौरान इस बात का जिक्र किया है कि अगले वित्तवर्च में सरकारी इंशूरंस कंपनी LIC का IPO लॉंच करने की तयारी है सरकार की तरफ से अपनी बात रखते वी वित्तमंत्री ने कहा कि इसके लिए कुछ कानून में बतलाव की जरूरत होगी लेकिन सरकार LIC में अपनी 25 फीसद हिस्सेदारी को कम करेगी पाचवी कंपनी है SCI, SCI का Earth Shipping Corporation of India है या भारत सरकार के अंतरगत आने वाली कंपनी है बता दें कि SCI आज एक मात्र ऐसी भारतिय शिपिंग कंपनी है जो किसी भी भारी वस्तुओं को समुदरी मार्ग से लाने या फिर अंतर राष्ट्रिये कंटेनर सेवा प्रदान करने जैसी सुविधाएं प्रदान करता है लिक्विड हो या फिर ठोस वस्तुओं को समुदरी मार्ग से एक जगा से दूसरी जगा पहुचाने की बेवस्ता देखता है लेकिन इस कंपनी को सरकार ने प्राइवेट कंपनियों के हाथों में देने का फैसला कर लिया है